गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज एक बार फिर से मैं आप लोगों के लिए depreciation का क्वेश्चन लेकर आया हूँ। मैं आज आप लोगों को क्वेश्चन नंबर 10 जो कि B com part 2 के depreciation अकाउंट में आपको s.k singh का एक्सरसाइज 14 के लिए दिया हुआ है, इसका मैं आपको सॉल्यूशन लेकर आया हूँ आज। सबसे पहले मैं आपको एक बार क्वेश्चन समझा दे रहा हूँ। अगर आपके पास बुक होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो एक बुक भी आपको मैं क्वेश्चन भी अवेलेबल करा दूंगा। इसमें है कि एक मशीनरी को 1 जनवरी 2006 में 19,400 में ख़रीदा गया, उसको लगाने पर 600 रुपया और बनाने पर खर्च हुआ। 1 जुलाई को उसी साल एक और मशीन 10,000 रुपये में ख़रीदा गया है। 1 जुलाई 2008 को जो मशीन 1 जनवरी 2006 में ख़रीदा गया था उसको 8,000 में बेच दिया गया और उसी दिन एक और मशीन 15,000 रुपये में ख़रीदा गया है। depreciation 10% प्रतिवर्ष ओरिजिनल कॉस्ट पर आपको लगाना है, लेकिन यह 2009 में बदलकर 15% प्रतिवर्ष रिटर्न डाउन वैल्यू से हो जाएगा। तो हमारा यहाँ पर रेट ऑफ depreciation भी दो बार चेंज हो जाएगा, एक बार होगा 10% ओपनिंग में और फिर हो जाएगा 15% वो डायमेंसिंग पर चलेगा। तो हम आ रहे हैं इसके सॉल्यूशन पर। तो मशीनरी अकाउंट पहले हम बना लेंगे फॉर्मेट इसका। इसके बाद आप फॉर्मेट बनाने के बाद आप सबसे पहले इस खाते को बनाओगे। शुरुआत करते हैं आप डेबिट पक्ष से। 1 जनवरी 2006 को आपने उस मशीन को उन्नीस हज़ार छः सौ, उन्नीस हज़ार चार सौ में ख़रीदा था, 600 रुपया उसको बनाने पर खर्च लगा, कुल मिलाकर हो गया 20,000 रुपया। उसी साल 1 जुलाई 6 को सेकेंड मशीन आपने ख़रीदा है तो बैंक अकाउंट में ही जाएगा आपका 10,000 रुपया। अब आप क्रेडिट पक्ष में इसका depreciation निकाल देंगे। depreciation का रेट है 10% पर एनम शुरुआती दर में, तो आपका हो जाएगा 20,000 का 10% 2,000 और 10,000 का 6 महीने का 10% होगा 500 रुपया। कुल मिलाकर हो जाएगा आपका 2,500 रुपया। इसके बाद हम जो दोनों के बीच तुलना किए और हमारा जो अमाउंट आया उसको हमने 27,500 से बैलेंस सीडी कर दिया। अगले साल 1 जनवरी 7 को इसको हम ट्रांसफ़र कर देंगे तो बैलेंस सीडी के साथ 27,500 रुपया हमारा opening balance of machinery account होगा। इस साल कोई भी क्रय विक्रय परचेज सेल्स नहीं हुआ है तो हम पूरे साल इस पर depreciation निकालेंगे। ओरिजिनल कॉस्ट पर निकल रहा है हमारा, तो आपका हो जाएगा 20,000 का 10% 2,000 और 10,000 का 10% 1,000 रुपया। कुल मिलाकर आपका हो जाएगा 3,000 रुपया। अब आप यहाँ पर कंपेयर करेंगे तो आपका आ जाएगा 27,500 में 3,000 रुपया डिप्रिशिएट हो गया, बच जाएगा 24,500 रुपया।
अगले साल फिर से ट्रांसफ़र कीजिएगा तो आपका ओपनिंग बैलेंस ऑफ मशीनरी आ जाएगा एक एक आठ को चौबीस हज़ार पाँच सौ रुपया। यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि अगले साल से इसका रेट चेंज हो जाएगा, लेकिन एक मशीन जो आपने पहली बार ख़रीदा था उसको आपने इसी साल बेच दिया है एक जुलाई को। तो आप एक जुलाई तक पहले वाले मशीन का depreciation निकालेंगे तो पहली मशीन का कीमत था बीस हज़ार रुपया, एक जुलाई तक छः महीना हुआ, छः महीने का दस परसेंट बीस हज़ार का होता है एक हज़ार रुपया। इस मशीन को आठ हज़ार में बेचने के बाद आपको भी लॉस हो जाएगा सात हज़ार रुपया, क्योंकि मशीन का ओपनिंग वैल्यू एक एक आठ को सोलह हज़ार रुपया था। इसमें से आपका नौ हज़ार रुपया घट जाएगा तो सात हज़ार रुपया आएगा जो मशीन पर हानि हुआ। अब सा, उसी साल कहता है कि तीसरा मशीन खरीदा तो एक जुलाई आठ को टू बैंक अकाउंट में हमने पंद्रह हज़ार रुपये का एक और मशीन डाल दिया। अब तुलना किए तो इकतीस दिसंबर आठ को पहले मशीन जो कि आठ हज़ार पाँच सौ का बचा और इस साल का मशीन पंद्रह हज़ार का बचा, दोनों का दस परसेंट ओरिजिनल कॉस्ट पर ही हमने निकाल लिया। तो आठ हज़ार पाँच सौ वाला का आपका आठ सौ पचास और पंद्रह सौ वाले का सात सौ पचास रुपया आपका अमाउंट आएगा। कुल हो जाएगा आपका depreciation सत्रह सौ पचास रुपया। अब तुलना करेंगे तो आएगा इक्कीस हज़ार सात सौ पचास रुपया आपका हो जाएगा बैलेंस अमाउंट। लास्ट है आपका, यहाँ से रेट चेंज हो जाएगा depreciation का, अब हो जाएगा पंद्रह percent per annum diminishing method से। तो आपका ओपनिंग बैलेंस आया इक्कीस हज़ार सात सौ पचास रुपया एक एक दो हज़ार नौ को, इकतीस बारह नौ को साल के अंतिम में इसका इक्कीस हज़ार सात सौ पचास का पंद्रह परसेंट आपका depreciation हो जाएगा बत्तीस सौ बासठ रुपया। तुलना कीजिए तो आपका आएगा अठारह हज़ार चार सौ अट्ठासी रुपया, ये कहलाएगा बैलेंस सीडी। बस अंतिम में चलेंगे एक एक दस को तो ओपनिंग बैलेंस आपका हो जाएगा अठारह हज़ार चार सौ अट्ठासी रुपया और इससे पंद्रह परसेंट आप depreciation निकालेंगे तो अठारह हज़ार चार सौ अट्ठासी का पंद्रह परसेंट आएगा दो हज़ार सात सौ तिहत्तर रुपया। दो हज़ार सात सौ तिहत्तर रुपया को आप अठारह हज़ार चार सौ अट्ठासी में घटाइएगा तो आपका अमाउंट आ जाएगा पंद्रह हज़ार सात सौ चौदह रुपया और यही होगा मशीन का अंतिम बैलेंस। अगले वीडियो में आपको मैं और क्वेश्चन दूंगा, तब तक के लिए आप हमारे इस वीडियो को अगर लाइक करें और सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब भी कर दें ताकि हर वीडियो आपके सामने मिलता रहेगा और आपको डेली कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। Thank you.